अब बात करते हैं शारुक खान की चिननों फिल्म डॉन में उनका आपने शातर अंदास तो देखाई होगा फिल्म रैस में मिया भाई की डियरिंग भी देखी होगी किंखान की ये दोरों ही कैरेक्टर और फैन्स के बीच काफी पॉपुलर भी है लेकिन अब जरा सोचिए अगर आपको ये दोरों एक साथ एक फिल्म में देखने को मिल जाएं तो क्या होगा यानि की डॉन और रैस एक ही फिल्म में क्या है माच राक्या था यारी कर रहे हैं शारुक खान आईए जानते हैं बीते साल शारुख खान ने फिल्म रेस से अपना खाता खुला था उसका उनने जम कर प्रमोशन किया था फिल्म में शारुख खान का दौन अफ़तार फैंस को खूब पसंद आया था वही फिल्म में सुनी लियॉनी के आईजम सौंग का तरका था तो वही दूसरी तरफ रईस के एक से बढ़कर एक दंदा डायलॉग थे जिनोंने सिनेमा हॉल में दर्शकों का दिल चुडा लिया था और वही माहरा खान की खुबसूरती ने अलगी कमाल दिखाया था तिम ने बॉक्स ओफिस पर शांदार बिजनिस किया था और अब खबर है कि रईस का सीकोलाने वाला है जी हाँ खबर है कि फिल्मी परदे पर एक बर फिर से मिया भाई की डियरिंग देखने को मिलने वाली है वो भी जौन वाले अंदाज में दरसल ऐसी खबरे हैं कि एक ऐसी फिल्म बनाने के कोशिश की जा रही है जिसमें शारुखार, जॉन त्री और रईस टू दोनों किरदारों में नज़र आ सकते हैं दरसल रईस के डारेक्टर रहुल दोलकिया ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है लेकिन रहुल ने एक और ट्वीट किया है जिसमें थोड़ा ट्वीस्ट है और वो ये कि रहुल ने ये ट्वीट निर्माता निर्देश रितेश सिद्वानी को टाग भी किया है और लिखा कि क्या होगा अगर रईस रितल डॉन 3 बनकर आजाए तो रोमा जान कहेंगे कि डॉन को पकड़ना और ये कहते हुए राहुल ने अपनी बात रोक दी अब इसे देखकर यही लग रहा है कि शारुखार, फरान अक्तर और रितेश और राहुल धोलग्या मिलकर कुछ नया और बड़ा एक्सपेरिमेंट करने की प्लानिंग कर रहे हैं मतलब सोर्सिस का तो ये भी कहना है कि निर्मातर रिदेशक शारुखान के साथ मिलकर कुछ ऐसी प्लानिंग कर रहे हैं किसे दो फिल्मों का मसा वो एक ही फिल्म में दर्शुकों को दे सके यानि कि डॉन 3 की धमागेदार एंट्री में रईज की री एंट्री हो सकती है हुआ हुआ है